Hare Krishna. तो बच्चों कैसे हो सब? तो भाई क्लास ट्वेल्थ का रिज़ल्ट जो है अपना आ चुका है और काफ़ी सारे बच्चे जो हैं अपने मार्क्स से खुश हैं, लेकिन वहीं काफ़ी सारे बच्चे ऐसे भी हैं जो कि अपने मार्क्स से हो गए हैं दुखी, क्योंकि भाई वो अपने मार्क्स से Satisfied नहीं हैं। cbse ने उनकी एक्सपेक्टेशन से उनको मार्क्स दिए हैं कम। हालांकि काफ़ी सारे ऐसे बच्चे हैं जिनको एक्सपेक्टेशन से ऊपर मार्क्स मिले हैं। मेरे को काफ़ी सारे ऐसे मैसेज आए हैं जिसमें वो मार्क्स एक्सपेक्ट कर रहे थे कम, लेकिन उनके मार्क्स आ गए बहुत ही बढ़िया। लेकिन बहुत सारे बच्चे ऐसे भी हैं, ऐसे बच्चों के भी मैसेज आए हैं जिनको लग रहा था कि उनके मार्क्स कुछ ज़्यादा आएंगे, लेकिन मिल गए हैं उनको मार्क्स कम। तो भाई ऐसे बच्चों के लिए अब cbse ने एक press release करी है, ये नोटिफिकेशन निकाला है। तो इस नोटिफिकेशन को मैं आपको ध्यान से पढ़कर बताता हूँ और क्या इसका अल्टरनेटिव है वो भी हम जानेंगे आगे की इस वीडियो में। तो भाई मेन जो शुरुआत में उन्होंने यही लिखा हुआ है कि एग्ज़ाम कैंसिल हो गए थे, कोरोना बढ़ गया था, हम एग्ज़ाम नहीं ले पाए, ये सब चीज़ें, ये सब नोटिफिकेशन हम पहले पढ़ चुके हैं, ये सब मैं आपको नहीं बताऊंगा। क्राइटेरिया भी उन्होंने लिखा हुआ है कि फोर्टी थर्टी थर्टी का क्राइटेरिया हमने फॉलो करा है, ठीक है बनी, ठीक ना। तो फोर्टी थर्टी थर्टी का क्राइटेरिया देखिए यहाँ पर इन्होंने लिखा हुआ है फोर्टी थर्टी थर्टी का क्राइटेरिया हमने फॉलो करा। तो ये सब हम पहले देख चुके हैं भाई। मेन जो चीज़ है हमारी वो काम की वो आती है यहाँ पर। देखिए जी, जो बच्चे अपने मार्क्स से Satisfied नहीं हैं उनके लिए देखिए यहाँ पर मेन ये है, main conduct of compartment examination. तो यहाँ पर लिखा हुआ है कि भाई एग्ज़ाम जो है सोलह अगस्त से सत्रह पंद्रह सितंबर के बीच में होंगे। तो जो भी बच्चे अपने मार्क्स से Satisfied नहीं हैं उनको ये वाले एग्ज़ाम अब देने पड़ेंगे। अगर इन एग्ज़ाम में उनके मार्क्स इंप्रूव होते हैं तो वही वाले उनके फाइनल एग्ज़ाम माने जाएंगे। तो ये एग्ज़ाम किन किन के हैं? उन स्टूडेंट्स के जो कि अपने रिजल्ट से सेटिस्फाई नहीं हैं। बाकी प्राइवेट कैंडिडेट की भाई सुप्रीम कोर्ट ने जो प्ली है वो डिसमिस कर दी थी, तो प्राइवेट कैंडिडेट को तो एग्ज़ाम देने ही है, पत्राचार वालों को देने हैं, जो सेकंड कंपार्टमेंट दे रहे हैं उनके भी एग्ज़ाम होंगे। और जो फर्स्ट कंपार्टमेंट कैंडिडेट हैं, ये चार बच्चे जो हैं इनके एग्ज़ाम होंगे सोलह अगस्त से लेकर के पंद्रह सितंबर तक। तो भाई cbse ने ये press release करी है, नोटिफिकेशन निकाला है कि अब आपके पास ये लास्ट ऑप्शन है, अगर आप अपने मार्क्स से Satisfied नहीं हैं, बहुत ही मुझे भी दुख से बड़ा कहना पड़ रहा है, अगर आप अपने मार्क्स से Satisfied नहीं हैं तो भाई आपको ये एग्ज़ाम्स देने पड़ेंगे। तो अगर आप इन एग्ज़ाम्स को दे रहे हैं तो भैया Prepration में लग जाओ और तहलका मचा दो बस।
अगर आप इम्प्रूव कर पाए तो बहुत ही बढ़िया बात है भाई, ठीक है भाई। तो अगर सेटिस्फाई नहीं है तो ये एग्ज़ाम आपके होने वाले हैं और कोई चारा है नहीं भाई एग्ज़ाम अपने मार्क्स को इम्प्रूव करने का। तो वीडियो अगर पसंद आई हो तो दोस्तों में शेयर कर देना, जो एग्ज़ाम से सेटिस्फाइड, जो अपने मार्क्स से Satisfied नहीं है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ऐसी आगे की अपडेट्स के लिए। बाकी इन एग्ज़ाम्स में क्या होगा, किस तरीके से हम, किस तरीके से हमको मैथ्स करनी चाहिए ट्वेल्थ के लिए, सब मैं अपनी आगे आने वाली वीडियोस में बताऊंगा। तब तक के लिए अपना ध्यान रखें। Thank you so much.